ब्याने के बाद गाय भैंस को 500 ml ये पिला दो। आप अपनी गाय भैंस में दूध की मात्रा बढ़ा सकते हैं। साथ में आपके पशुओं में पावस नहीं रहा है, यदि दूध नहीं दे रहा है, आनाकानी कर रहा है, तो उस तरह के केस में जैसे फर्स्ट डिलीवरी होती है गाय भैंस की, तो कई बार क्या होती है कि वह आनाकानी करती हैं, दूध निकालने नहीं देती हैं, तो उस तरह के केस से बचने के लिए आपको मैं एक लिक्विड बताऊंगा। वह लिक्विड यदि आप अपने पशुओं को जैसे डिलीवरी होती है तो वह यदि आप अपने पशुओं को पिला देंगे तो इस तरह की शिकायत देखने को नहीं मिलेगी, बट आपको अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। इससे क्या होगा कि आपका पशु सही समय पर खाना पीना भी कर देगा, पशु में किसी तरह की कोई दिक्कत भी देखने को नहीं मिलेगी। वह मैं आपको बताऊंगा। तो वीडियो छोटी बनाई गई है, चैनल पर नए आए पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन और ऑल वाला ऑप्शन दबाएं। आपको पता है कि चैनल पर सही जानकारी के साथ वीडियो दी जाती है। यदि आपकी गाय भैंस की डिलीवरी होती है तो बहुत इस तरह की जो मैंने टॉनिक बताता हूँ उनमें से आपको एक ऐसा लिक्विड बताऊँगा, वह यदि आप अपने पशुओं को तुरंत यदि आप पिला देते हैं या बाद में देते थे जैसे डिलीवरी होने के बाद में, तो आपका पशु एक तो जेर आसानी से डाल देगा, जेर में दिक्कत नहीं करेगा। साथ में आपके पशु जो खाना पीना में आनाकानी करते हैं जैसे, तो वह खाना पीना भी सुचारू रूप से कर देगा। साथ में क्या होता है कि जैसे डिलीवरी होती है तो उस पशु की एनर्जी डाउन हो जाती है, तो उस एनर्जी को बूस्ट करने के लिए भी वह आपके पशु में काम करेगी और अच्छा रिजल्ट पशु में देगी। साथ में यदि पशु में जिस प्रकार से दूध नहीं उतर रहा है, पावस नहीं रही है, तो उस तरह के केस में के लिए भी आपको हल करने के लिए आपकी भैंस दूध भी उतार लेगी, पावसना भी स्टार्ट हो जाएगी। और साथ में आपके पशु में कई तरह के रोग हैं वह पशु में देखने को नहीं मिलेंगे ब्याने के बाद में। आपने देखा कि कई बार calcium, magnesium, phosphorus, other metabolic disease पशु में देखने को मिलती हैं, इंडाइजेशन से संबंधित केस हमें देखने को मिलते हैं, तो वह भी आपके पशु में हेल्प करेगी। देखो ऐसा कौन सा लिक्विड आता है मैं आपको बता रहा हूँ, जिस प्रकार से नेचुरल का आता है कामधेनु जो आपको दे रहा है, वैसे वेट वेट केटल पर तो डिटेल से वीडियो बनी हुई है, लेकिन ये कामधेनु आता है। ये आप अपने पशुओं को जैसे यदि डिलीवरी होती है तो उसके बाद में 500 ml एक साथ, यानी 500 ml एक साथ आप अपनी गाय भैंस को डायरेक्ट पिला दें। डायरेक्ट नहीं दे रहे हैं तो जो भी यदि आप बांट या कुछ घोल मिला करके दे रहे हैं उसमें मिला करके दे दें। और फिर क्या करना है कि दूसरे दिन आपको 250 ml पिलाना है, तीसरे दिन आपको 250 ml पिलाना है। इस तरह से आप अपनी गाय भैंस को सुपर जो ये फीड आता है, फीड सप्लीमेंट है, नुकसान इसका कोई नहीं है, बहुत अच्छा रिजल्ट पशु में देता है। ब्याने के बाद में कई तरह के रोगों से आप अपने पशुओं को बचा सकते हैं। तो आप अपने गाय भैंस को इस तरह से लगातार 3 दिन ये 1 लीटर जो आए ये कामधेनु, ये पोस्ट काल्विंग यानी ब्याने के बाद में आप अपनी गाय भैंस को दे सकते हैं।
नुकसान नहीं करेगा, बहुत अच्छा रिजल्ट देगा। जितने जो डेयरी फार्मर या पशुपालक इस वीडियो को देख रहे हैं, तो आप अपने पशु में यदि किसी तरह की दिक्कत से बचना है, ये क्या आता है कि पशु का एक तरह का सामान्य भाषा में बोले तो जापा सुधारने का टॉनिक। बहुत इस तरह के पशुपालक कहते हैं कि हमारे पशु का जापा है वह खराब हो चुका है, तो उस तरह से पशु को जापा सुधारने का ये टॉनिक आता है, आप अपने पशु का जापा सुधार सकते हैं। तो ये वीडियो जितना हो सकता है पशुपालक है, वेटरनेरियन है, उनके साथ आप शेयर करें ताकि उन्हें प्रॉपर नॉलेज मिले। इसी तरह की शॉर्ट वीडियो आपको चैनल पर ऐसे मिलती रहेंगी, इसी तरह से वीडियो देखते रहें। Thanks, धन्यवाद।